हेलो गाइस, मैं जितेंद्र शर्मा Adda247 पे आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं और I hope कि आप लोग बहुत ही अच्छे हो गाइस। और कैसे हैं सब लोग? प्यारे दोस्तों, जबरदस्त तरीके से हमारी स्टडी चल रही है और जबरदस्त तरीके से आप तैयारी कर रहे हैं। गाइस मैं आपको बता दूं कि अगर आप यूपीएसआई की तैयारी करें तो मैं आपका ज्यादा समय नहीं लूंगा। यूपीएसआई का नया बैच 15 मार्च से शुरू हो रहा है। 15 मार्च से यूपीएसआई शुरू हो रहा है। 1608 रुपए में आपको ये बैच मिल जाएगा और इसके लिए आपको कोड अप्लाई करना है Y242, यानी कि आपको सबसे ज्यादा डिस्काउंट Y242 आप कोड यूज करके गाइस 1608 रुपए में यूपीएसआई का बैच ले सकते हैं गाइस। चले तो गाइस स्टार्ट करें आज धुआंधार तरीके से, देखते हैं कौन मैक्सिमम क्वेश्चन को बनाता है और कौन सही सही जवाब देता है। क्वेश्चन कह रहा है the tutor of Alexander the Great was, Sikandar का ट्यूटर महान था, बताएं यानी सिकंदर का ट्यूटर कौन था ये पूछ रहा है, बताएंगे इसका उत्तर होगा आपका Darius, Cyrus, Socrates and Aristotle. जवाब दें, प्रयास करें, कोशिश करें, क्या आंसर होगा गाइस आपका, फटाफट जवाब दीजिए गाइस। साथ साथ में ये भी जवाब दें गाइस कि पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स नामक पुस्तक किसकी थी, ये भी जवाब दें फटाफट guys. On the soul, on the soul ये किसकी पुस्तक थी, ये भी जवाब दें। साथ साथ में ये भी जवाब दें गाइस, ऑर्गेनन किसकी पुस्तक थी, भी जवाब दें। साथ साथ में ये भी जवाब दें कि रेटोरिक पुस्तक किसकी थी, ये भी जवाब जरूर दें। बिल्कुल guys, D is the right answer, Aristotle is the right answer. और इन चारों पुस्तक के लेखक भी एरिस्टोटल थे। नोट कर लीजिए गाइस, ये चारों की चारों पुस्तकें एरिस्टोटल के द्वारा ही लिखी गई हैं। I hope you understand guys, clear. Sikandar की बात करें तो सिकंदर ने 326 ईसा पूर्व में, 326 ईसा पूर्व में भारत पर अटैक किया था। क्लियर। जब भारत पर अटैक किया था तो उस समय गाइस मगध में, मगध में, मगध में गाइस आपका घनानंद का शासन था, घनानंद का शासन था जिस समय सिकंदर ने आक्रमण किया था। और इसी सिकंदर की सेना, सिकंदर की जो सेना थी वो ब्यास नदी से वापस लौट गई थी। याद रखना दोस्तों, ब्यास नदी से वापस लौट गए थे किसकी सेना गाइस, सिकंदर की। आगे चलकर सिकंदर को मलेरिया रोग हो गया था, मलेरिया रोग हो गया था गाइस, मलेरिया। और मलेरिया के कारण ही बेबीलोन में, बेबीलोन में इसकी मृत्यु हो गई थी। किसके, सिकंदर की। I hope you understand guys. अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा साहित्य शास्त्रीय संस्कृत साहित्य संबंधित है, यानी संस्कृत साहित्य से संबंधित है, पूछ रहा है। Which of the following literary works belongs to the classical Sanskrit literature? जवाब देगा इसका उत्तर होगा, प्रयास करेगा इसका उत्तर होगा भाई, अटेम्प्ट लीजिए दोस्तों, प्रयास करिए मेरे दोस्तों, क्या आंसर होगा गाइस फटाफट।
फटाफट गाइस देखिए बिल्कुल, एंड ऐशा सैनी ने बिल्कुल सही कहा कि एरिस्टोटल को father of the political science भी कहा जाता है। बिल्कुल बेटा बहुत सही जवाब दे रही हैं। चलिए जवाब देगा इसका उत्तर होगा आपका। बिल्कुल गाइस इसका आंसर है C, Meghdootam is the right answer. और मेघदूत कालिदास की रचना है। किसकी रचना है गाइस? कालिदास की रचना है। किसकी? मेघदूत। और सा-, साथ साथ में वेद की बात करें तो वेद में चार वेद हैं आपके। अगर वेद की बात करें गाइस तो चार वेद हैं, ऋग्वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, यजुर्वेद गाइस, सामवेद, सामवेद के साथ साथ अथर्ववेद। क्लियर है? ये चार वेद है मेरे दोस्तों। और दीर्घ निकाय की बात करें तो बौद्ध ग्रंथ है, ये क्या गाइस? बौद्ध ग्रंथ है। क्लियर? और धम्मपद भी बौद्ध धर्म से संबंधित पुस्तक है। Clear? I hope you understand guys. Clear? आगे बढ़ते हैं। शून्य प्रणाली, शून्य का संख्या प्रणाली शून्य का आविष्कार किसने किया था? यानी शून्य का आविष्कार पूछ रहा है दोस्तों। The num-, the number system zero was invented by Ramanuj, Aryabhata, Patanjali and unknown person. जवाब दें, प्रयास करें, कोशिश करें, क्या आंसर होगा आपका? भाई प्रयास जरूर करें गाइस, कोशिश जरूर करें मेरे दोस्तों, अटेम्प्ट जरूर लीजिए प्यारे दोस्तों। क्या आंसर होगा आपका? फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर होगा आपका? शून्य का आविष्कार किसने किया था? बिल्कुल guys B is right answer, Aryabhata. Aryabhata के द्वारा ही गाइस शून्य का आविष्कार किया गया था। जबकि रामानुज की बात करें तो ये वर्तमान ये गणितज्ञ थे, बहुत ही फेमस क्या थे? गणितज्ञ। और पतंजलि की बात करें तो पतंजलि ने महाभाष्य, महाभाष्य नामक पुस्तक की रचना की थी। क्लियर? और इसी पतंजलि ने गाइस दो अश्वमेध यज्ञ, दो अश्वमेध यज्ञ कराने में मदद किया था। किसका? पुष्यमित्र शुंग का। पुष्यमित्र शुंग की मदद की थी। अंडरस्टैंड? पुष्यमित्र शुंग की मदद की थी किसने? पतंजलि ने। और पतंजलि की सहायता से ही पुष्यमित्र शुंग ने दो अश्वमेध यज्ञ का आयोजन किया था। क्लियर? और इसी आर्यभट्ट की पुस्तक का नाम था आर्यभट्टियम, जो आपको पता है। चलिए गाइस आगे बढ़ें। अगला क्वेश्चन, बुद्धिज्म ने समाज के दो वर्गों को अपनी तह में जान, जाने देकर एक महत्वपूर्ण प्रभाव डाला। यानी बुद्धिज्म ने किन दो व्यक्तियों को सबसे ज्यादा प्रायोरिटी दिया? Buddhism made an important impact by allowing two section of society into its fold. They are, बताएं, यानी कि बौद्ध धर्म में किन दो समुदाय को सबसे ज्यादा प्रायोरिटी दी गई है? सीधे सीधे क्वेश्चन कह रहा है कि बौद्ध धर्म में किन दो समुदाय को सबसे ज्यादा प्रायोरिटी दी गई जिससे उसकी संख्या लगातार बढ़ती गई, लगातार बढ़ती गई। बताओ क्या उत्तर होगा गाइस आपके अकॉर्डिंग, प्रयास करें फटाफट गाइस, जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर होगा आपका?
भाई कोशिश जरूर करें, अटेम्प्ट जरूर लें, एक एक बच्चा अटेम्प्ट लेगा, एक एक बच्चा प्रयास जरूर करेगा। बताएं क्या होगा गाइस? बिल्कुल guys D is the right answer, महिला और शूद्र इज द राइट आंसर। बिल्कुल सही गाइस, महिला और शूद्र यानी बौद्ध धर्म में सबसे ज्यादा महिला और शूद्रों को प्रायोरिटी दिया गया, जिसका परिणाम था कि भारत में तेजी से इनकी संख्या बौद्ध धर्म की तरफ आकृष्ट हुई थी। इस अकॉर्डिंग चौथे का D is the right answer. और बौद्ध धर्म के संस्थापक की बात करें तो महात्मा बुद्ध को, महात्मा बुद्ध को बौद्ध धर्म का संस्थापक माना जाता है, जैसा कि आपको सबको पता है। क्लियर? और महात्मा बुद्ध की बात करें तो पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में गाइस, पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कपिलवस्तु के समीप लुम्बिनी वन में इनका जन्म हुआ था। लुम्बिनी वन में इनका जन्म हुआ था और इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था, जैसा कि आपको पता है। क्लियर? इनके पति का नाम यशोधरा और मात पति का नाम यशोधरा और इनके पुत्र का नाम राहुल था। आई होप क्लियर हो गया। चलेगा इस आगे बढ़ते हैं। रोमन साम्राज्य के साथ भारत का व्यापार रोम के आक्रमण के साथ समाप्त हो गया। बनाएगा इसका उत्तर आपका, यानी रोमन साम्राज्य के साथ भारत का व्यापार किसके आक्रमण के साथ समाप्त हो गया? किसके आक्रमण के साथ, किसके आक्रमण के साथ समाप्त हो गया? बताएं क्या उत्तर होगा guys? India's trade with the Roman Empire came to end with the invasion of Rome by the Arabs, Hungarian, Huns and Turks. जवाब दें, प्रयास करें, क्या आंसर होगा गाइस आपके अकॉर्डिंग? प्रयास करें गाइस। आ, राशि जैन जवाब दें, साई कार्तिक जवाब दें, सदीकुल अमीन जवाब दें, मोहम्मद साहिल खान जवाब दें, अंजलि यादव जवाब दें, क्या उत्तर होगा आपका? और जगराम यादव जवाब दें, क्या उत्तर होगा आपका? फटाफट गाइस। अनीता कुमारी जवाब दें। बिल्कुल guys, C is the right answer, Huns attack is the right answer. और हूनों के अटैक की जानकारी हमें भीतरी शिलालेख, भीतरी शिलालेख से हमें हून्स अटैक की जानकारी मिलती है। शिला, शिलालेख गाइस, शिलालेख यानी कि आपका भीतरी शिलालेख से हमें भारत में हून अटैक की जानकारी मिलती है। और इन्हीं हून अटैक के कारण गाइस भारत का रोम साम्राज्य के साथ व्यापार बाधित हुआ था। I hope you understand guys. चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, विपिन गोयल, विपिन गोयल, विपिन गोयल जरूर मिठाई खिलाऊंगा, जरूर मिठाई खिलाऊंगा, एक दिन आपको जरूर मिठाई खिलाऊंगा। बताएं, most of the Chola temples were dedicated to, अधिकांश चोल मंदिर किसको समर्पित थे? बताएं, गणेश, शिव, दुर्गा और विष्णु। साथ साथ में ये भी जवाब दें कि चोल वंश के संस्थापक कौन थे? चोल वंश का संस्थापक कौन था? जवाब दें, संस्थापक बताएं। साथ साथ में ये भी जवाब दें इसकी राजधानी क्या थी, ये भी जवाब दें, राजधानी बताएं और साथ साथ में चोल वंश का संस्थापक भी बताएं, कौन चोल वंश का संस्थापक था? बताएं गाइस।
आप विपिन गोयल जाकर के आप अड्डा स्टोर से जाकर परचेस कर सकते हैं। विपिन गोयल अड्डा स्टोर से जाकर परचेस कर सकते हैं। चलिए बनाए गाइस, बिल्कुल सही गाइस, इसका आंसर हो गया विजयालय। विजयालय के द्वारा चोल वंश की स्थापना की गई थी और इसकी राजधानी क्या थी दोस्तों? तो तंजौर थी। नोट कर लीजिए guys, Tanjore was the capital of Cholas and Vijayalaya was the founder of Cholas dynasty. और किसको समर्पित थे? तो B is the right answer, Shiv is the right answer, छठे का B is the right answer. अगला क्वेश्चन, बौद्ध धर्म में बुल बुद्ध के जीवन के किस घटना से जुड़ा है? बुल कह रहा है, बुल क्लियर, यानी bull in Buddhism is associated with which event of Buddha's life. जवाब दें क्या उत्तर होगा गाइस, फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर होगा भाई? कोशिश सबको जरूर करना है, प्रयास सबको जरूर करना है। साथ साथ में ये भी जवाब दें कि घोड़ा, घोड़ा किसका प्रतीक है, ये भी जवाब दें। साथ साथ में ये भी जवाब दें बोधि वृक्ष किसका प्रतीक है। बोधि वृक्ष आपने नाम सुना होगा, बोधि वृक्ष का नाम सुना होगा, बोधि वृक्ष किसका प्रतीक है, ये भी जवाब दें। साथ साथ में ये भी जवाब दें कि चक्र किसका प्रतीक है, चक्र आपने ये भी सुना होगा। बताएगा इसका उत्तर होगा आपका। फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर होगा भाई? प्रयास करिए, कोशिश करिए, अटेम्प्ट लीजिए दोस्तों, भाई प्रयास सब लोग करिए। बुल, बिल्कुल guys is right answer, birth का प्रतीक है, बिल्कुल गाइस बर्थ का प्रतीक है। और घोड़ा की बात करें तो बुद्ध के ग्रह त्याग का प्रतीक है, ग्रह त्याग का प्रतीक है क्या? घोड़ा। और बोधि वृक्ष की बात करें तो ये ज्ञान का प्रतीक है, then you can say that निर्वाण का प्रतीक है, अंडरस्टैंड। और साथ साथ चक्र की बात करें तो चक्र की बात करें तो प्रथम प्रवचन, प्रथम प्रवचन का, प्रवचन का प्रतीक है, अंडरस्टैंड, यानी प्रथम प्रवचन का प्रतीक है क्या? चक्र। I hope you understand. चलिए अगला, which of the following could with, Shashank ने कटवा दिया था बेटा, शशांक ने। चलिए, which of the following would be the most accurate description of the Mauryan monarchy under Ashoka? Ashok के अधीन मौर्य राजशाही का सबसे सटीक वर्णन निम्नलिखित में से कौन सा होगा? बनाएगा इसका उत्तर होगा आपका, यानी अशोक के अधीन मौर्य राजशाही का सबसे सटीक वर्णन निम्नलिखित में से किससे होगा? प्रबुद्ध निराशावाद, केंद्रीकृत निरंकुशता, ओरिएंटल निराशावाद, लोकतंत्र का मार्गदर्शन किया। जवाब दें भाई, देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है। Which of the following would be the most accurate description, accurate description कह रहा है of the Mauryan monarchy under Ashoka. बताएगा इसका उत्तर होगा आपका। Enlightened despotism, centralised autocracy, oriental despotism and guided democracy. जवाब दें क्या उत्तर होगा गाइस? बिल्कुल guys, centralised autocracy is the right answer. केंद्रीय निरंकुशता, सबसे ज्यादा केंद्रीकृत, अगर केंद्रीयकृत अगर प्रशासन था तो किसका था?
मौर्यों का था गाइस। नोट कर लीजिए किसका था गाइस? मौर्य का केंद्रीकृत प्रशासन सबसे ज्यादा था। I hope you understand, clear. यानी केंद्र की पकड़ गांव तक बनी हुई थी। इस according B is the right answer. मैंने पहले ही कहा है कि नए नए क्वेश्चंस हैं, नए नए क्वेश्चंस हैं, बिल्कुल गाइस नए नए क्वेश्चंस हैं। चलिए, आर्यभट्ट और वराहमिहिर की शानदार नाम उम्र के साथ जुड़े हुए हैं, यानी कह रहा है कि आर्यभट्ट और वराहमिहिर किसके नाम के साथ जुड़े हुए हैं? गुप्त, कुषाण, मौर्य और पाल। बताएगा इसका उत्तर होगा आपका पाल है दोस्तों, ये पाल। बताएगा इसका उत्तर होगा, यानी आर्यभट्ट और वराहमिहिर किससे जुड़े हुए हैं, किसके साथ जुड़े हुए हैं, जवाब दें। The illustrious names of Aryabhatta and Varahamihira are associated with the age of the Guptas, Kushan, Maurya, Pal. जवाब दे क्या उत्तर होगा आपका, फटाफट गाइस, फटाफट जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर होगा। भाई ये सारे क्वेश्चन cgl में पूछे हुए हैं, ये मैं कोई बाहर से कोई क्वेश्चन नहीं करा रहा हूं, सारे के सारे क्वेश्चन cgl के करा रहा हूं मेरे दोस्त, chsl के करा रहा हूं मेरे दोस्त। जबरदस्त क्वेश्चन है, जवाब में क्या उत्तर होगा आपका? बिल्कुल guys, A is the right answer, Gupta is the right answer. और गुप्त वंश का संस्थापक श्रीगुप्त था, आपको पता ही है। Srigupta was the founder of Gupta dynasty. Kushan की बात करें तो कुषाण का संस्थापक था कुजुला कटफिसस, कुजुला कटफिसस, कुजुला कटफिसस Phaesus was the founder of Kushan dynasty. Maurya वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था, आपको पता ही है। चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा मौर्य डायनेस्टी की स्थापना की थी। पाल वंश की बात करें तो पाल वंश का संस्थापक कौन था ये आप बताएं गाइस। पाल वंश का संस्थापक कौन था, जवाब दें फटाफट गाइस। पाल वंश का संस्थापक आपको बताना, जल्दी बताएं। पाल वंश का संस्थापक कौन था, जवाब दें, जल्दी जवाब दीजिएगा, इसका उत्तर होगा, जल्दी जवाब दीजिएगा इस पाल वंश का संस्थापक नहीं बता रहा, कोई नहीं बता रहा भाई। गोपाल, नोट कर लीजिएगा इस गोपाल, गोपाल जो था पाल वंश का संस्थापक माना जाता है। चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। बुद्धा मींस भाई गोपाल दास, गोपाल दास आप मेरे साथ टेलीग्राम पर जुड़ जाओ, गोपाल दास आप मेरे साथ टेलीग्राम पर जुड़ जाओ, मैं आपको वहां पे हर एक चीज का जवाब दे दूंगा, घबराए नहीं। अंजलि यादव इस गोपाल को जोड़ लो अपने साथ, अंजलि यादव इस गोपाल को जोड़ो, ये पूछ रहा है आपसे। बुद्धास मींस, बुद्ध का अर्थ है, बताएं, प्रबुद्ध, धार्मिक उपदेश, प्रतिभा, शक्तिशाली। बताएं guys, the enlightened one, the religious preacher, the genius, the powerful. बताएं क्या उसको उत्तर होगा, प्रयास करें गाइस। बुद्ध का अर्थ है, बताएंगे इसका उत्तर होगा, बिल्कुल guys A is the right answer, A is the right answer. प्रबुद्ध यानी कि enlightened one, A is the right answer guys, बिल्कुल सही। ऐश्वर्या यादव का बिल्कुल सही है, श्रुति कुमारी का बिल्कुल सही है। और गाइस प्रयास करें क्या उत्तर होगा। राहुल वर्मा का बिल्कुल सही है, मोहम्मद आसफ का जवाब बिल्कुल सही है, अंजलि यादव ने गलत कर दिया, और साथ साथ में प्रिया सैनी ने जवाब बिल्कुल सही दिया है, अजय मीना का बिल्कुल सही है, निशी दुबे का बिल्कुल सही है और nation first we are the next का भी बिल्कुल सही है। अंकोर वाट का मंदिर कहां पर मिलता है? यानी आपको अंकोर वाट का मंदिर कहां पर मिलता है? Where do you find the temple of Angkor Wat? बताएं। थाईलैंड, मलेशिया, कंबोडिया और म्यांमार। ये तो बनेगा सबसे, सबसे बनेगा। जवाब तो दो, क्या उत्तर होगा इसका? देवेंद्र कुमार जवाब दें, देवेंद्र जी जवाब दे दीजिए भाई, देवेंद्र जवाब दें। साथ साथ में ये भी जवाब दें कि अंकोर वाट का मंदिर किसने बनवाया था, किसने बनवाया, किसने बनवाया, ये जवाब दीजिएगा इस किसने बनवाया, ठीक है। साथ साथ बताएं कि इसका क्षेत्रफल क्या है, क्षेत्रफल कितने क्षेत्रफल में फैला हुआ है, ये भी जवाब दें। कितने क्षेत्रफल में फैला हुआ है, ये भी जवाब दें। क्लियर फटाफट गाइस। बिल्कुल guys, C is right answer, Cambodia is the right answer, बिल्कुल सही, Cambodia is the right answer. अगर हम बात करें तो सूर्यवर्मन सेकंड ने, सूर्यवर्मन, सूर्यवर्मन सेकंड के द्वारा अंकोर वाट के मंदिर का निर्माण कराया गया था और इसका कुल क्षेत्रफल एक सौ बासठ दशमलव छह छह हेक्टेयर है। नोट कर लीजिए गाइस, एक सौ बासठ दशमलव छह हेक्टेयर में फैला हुआ है और अंकोर वाट का मंदिर विष्णु को समर्पित है। किसको समर्पित है गाइस? विष्णु को। I hope you understand guys. चलिए आगे बढ़ते हैं। इलाहाबाद स्तंभ के शिलालेखों में किसकी उपलब्धियों को दर्ज किया गया है? जो इलाहाबाद का जो स्तंभ लेख है उसमें किसकी उपलब्धियां दर्शाई गई हैं? Whose achievements are recorded in the Allahabad pillar inscription? Allahabad pillar inscription बताएं। चंद्रगुप्ता मौर्य, समुद्रगुप्ता, विक्रमादित्य और स्कंदगुप्त। बताएं, प्रयास करें, क्या आंसर होगा गाइस? प्रयास करिए, कोशिश करिए, अटेम्प्ट लीजिए, क्या आंसर होगा आपका? फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर होगा? प्रयास करें। और इस स्तंभ को बनवाने का श्रेय किसको दिया जाता है? बनवाने का श्रेय, बनवाने का श्रेय किसको दिया गया था ये बताएं, श्रेय बताएं किसने बनवाया था? चलिए गाइस बिल्कुल सही, ये Samudragupta is the right answer, Samudragupta is the right answer. और बनवाया किसने था? हरिसेन। नोट कर लीजिए गाइस, हरिसेन ने ही इसको बनवाया था। I hope you understand. और यहां पर समुद्रगुप्त की बात करें तो समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहते हैं, याद रखना। इसी को कविराज की उपाधि दी गई थी। किसको? समुद्रगुप्त को। I hope you understand guys. Sindhu घाटी सभ्यता की अनिवार्य विशेषता थी। अनिवार्य विशेषता पूछ रहा है, अनिवार्य विशेषता ध्यान रखना। The essential features of the Indus Valley civilization was प्रकृति की शक्तियों की पूजा, संगठित शहर जीवन, देहाती खेती, जाति समाज। बताएंगे इसका उत्तर होगा, प्रयास करें, क्या उत्तर होगा गाइस? और साथ साथ में ये भी जवाब दें कि भाई हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता का क्षेत्रफल कितना था जवाब दें, क्षेत्रफल बताएं, क्षेत्रफल कितना था ये भी जवाब दें फटाफट गाइस। हड़प्पा सभ्यता का क्षेत्रफल कितने में फैला हुआ था ये जवाब दें, और हड़प्पा सभ्यता की सबसे अनिवार्य विशेषता क्या थी ये भी जवाब दें। बिल्कुल गाइस, ऑर्गेनाइज सिटी लाइफ, बिल्कुल सही, संगठित शहर जीवन, ये इसकी एक अनिवार्य विशेषता थी। क्लियर, यानी यहाँ पे हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी, आपको बताया है हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी, ये तो सबको पता है, और यही इसकी सबसे महत्वपूर्ण विशेषता थी। क्लियर, और इसका क्षेत्रफल था बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ किलोमीटर स्क्वायर में यह सभ्यता पूरी तरह से फैली हुई थी, और इस सभ्यता के जीवन का आधार था कांसा। क्या था गाइस? कांसा। इस कारण से इसे कांस्युगीन सभ्यता भी कहा जाता है, कांस्युगीन सभ्यता। क्लियर है, ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन था कौन? Harappan civilization. I hope you understand. अगला क्वेश्चन, पल्लवों की राजधानी का नाम बताएं। पल्लव की राजधानी क्या थी बताएं। Name the capital of the Pallavas. Kanchi, Vatapi, Trichinopoly, Mahabalipuram. बताएंगे इसका उत्तर होगा आपका। भाई कोशिश सब लोग करिएगा, इस कोशिश सब करिए। प्यारे दोस्तों, मैंने अब तक एक बार भी, एक बार भी आपसे ये नहीं कहा कि भाई लाइक कर दो, एक बार भी नहीं बोला कि लाइक कर दो। क्लियर, लगातार करा रहा था। अब आपका फर्ज बनता है ईमानदारी से गाइस, ईमानदारी से लाइक करें, फटाफट लाइक करें। और अगर आप में से किसी ने शेयर नहीं किया है मेरे दोस्त, तो शेयर कर दें फटाफट, लाइक एंड शेयर करें, लाइक एंड शेयर करते चलें। बिल्कुल guys, is the right answer, Kanchipuram is the right answer. पल्लवों की राजधानी क्या थी? कांची, बिल्कुल सही। और इसके संस्थापक कौन थे? तो मयूर शर्मा। नोट करिए guys, Mayur Sharma was the founder of as a Pallava dynasty. Pallava वंश के संस्थापक मयूर शर्मा थे और पल्लवों की राजधानी कांची थी। I hope you understand guys. अगला क्वेश्चन, किसने मापने के लिए बायोमीटर का उपयोग किया था? बनाएगा इसका उत्तर होगा आपका बायोमीटर। कहता what is the biometer use to measure, बताएगा इसका उत्तर होगा बायोमीटर का उपयोग किया जाता है। बताएगा इसका उत्तर है बायोमीटर का, बायोमीटर का उपयोग किया जाता है the frequency, temperature, velocity, wavelength. बताएगा इसका उत्तर होगा आपका बायोमीटर का उपयोग किया जाता है। बायोमीटर का उपयोग किसको मापने के लिए किया जाता है? बायोमीटर का उपयोग किसको मापने के लिए किया जाता है? जवाब दें, प्रयास करें, कोशिश करें, अटेम्प्ट लें। क्या उत्तर रहेगा इस आपका? आवृत्ति, तापमान, वेग और तरंग दैर्ध्य। बताएं क्या उत्तर है आपका? फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों। ऐश्वर्या यादव जवाब दें फटाफट गाइस। जगराम यादव का ए और मोहम्मद आसिफ का वेवलेंथ और ज्योति कुमारी का डी आ रहा है, अंजलि यादव का पंद्रह का डी आ रहा है। और, और प्रयास करो।
साक्षी लोना का ए आ रहा है, दीपन चक्रवर्ती का पंद्रह का डी आ रहा है। और गाइस और बताइए क्या उत्तर है? B is the right answer, temperature is the right answer, note कर लीजिए, बायोमीटर नोट कर लीजिए guys, temperature is the right answer, B is the right answer guys, B is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। मोहम्मद साहिल खान का बिल्कुल सही जवाब आया है, बिल्कुल सही बेटा, बिल्कुल सही, बहुत सही बेटा, बहुत सही जवाब दिया है। The word Veda means, वेद का अर्थ है, बताएंगे इसका उत्तर होगा ज्ञान, बुद्धिमत्ता, कौशल, शक्ति। जवाब दें क्या उत्तर है आपका, प्रयास करने का इसका उत्तर है भाई, कोशिश करिए, अटेम्प्ट लीजिए, क्या आंसर होगा आपका? The word Veda means, प्रयास करें गाइस, फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर होगा? कोशिश सब लोग जरूर करिए, कोशिश करिए, अटेम्प्ट लीजिए, क्या आंसर होगा गाइस आपके अकॉर्डिंग, प्रयास करें गाइस। सोलह का बिल्कुल guys is the right answer, knowledge is the right answer, बिल्कुल सही, ज्ञान is the right answer, बिल्कुल सही गाइस, वेद का अर्थ होता है ज्ञान। चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। राज्य भूमि सुधार अधिनियम को संवैधानिक दर्जा किस अनुसूची में दिया गया है? State land reforms act has been given with statutory status. जवाब देगा इसका उत्तर होगा भाई, प्रयास करें, eight schedule, nine schedule, seven schedule and fifth schedule. जवाब सही आना चाहिए, सटीक आना चाहिए गाइस। क्या उत्तर होगा गाइस? राज्य भूमि सुधार अधिनियम को संवैधानिक दर्जा किस अनुसूची में दिया गया है? बताएं। State land reforms act has been given which statutory status. क्या आंसर होगा? बिल्कुल guys B is the right answer, nine schedule is the right answer. यानी कि गाइस नौवीं अनुसूची में लैंड एक्विजिशन बिल्स हैं, आपको पता है नौवीं अनुसूची में लैंड एक्विजिशन बिल्स हैं। नोट कर लीजिए अच्छी तरह से, याद कर लीजिए अच्छी तरह से, ताकि कभी एग्जाम में क्वेश्चन गलत ना हो। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस यूरोपियन कंपनी ने भारत में तंबाकू की खेती की शुरुआत की थी? जवाब दें। Which of the following European companies introduced tobacco in India? भाई जवाब दीजिए, डच, पुर्तगाली, फ्रांसीसी और ब्रिटिश। साथ साथ में ये भी जवाब दें, ये चारों कंपनियां कहां स्थापित हुई थी, कहां स्थापित हुई थी, ये भी जवाब दें। स्थापित कहां हुई थी, ये भी जवाब जरूर दें। जैसे डच की बात करें तो ये मुस्लिमपट्टनम स्थापित हुई थी, मुस्लिमपट्टनम, मुस्लिमपट्टनम में गाइस ये 1605 ईस्वी में स्थापित हुई थी, ठीक है। पुर्तगाली की बात करें तो 1505 में, 1505 में कोचीन में स्थापित हुई थी। I hope you understand. फ्रांसीसी बात करें तो 1668 में सूरत में स्थापित हुई थी। और अगर हम बात करें ब्रिटिश की बात करें तो गाइस 1615 में ये भी सूरत में स्थापित हुई थी। I hope you understand guys. और इसका answer B is the right answer. यानी भारत में तंबाकू की खेती की शुरुआत जहांगीर के समय में, याद कर लीजिए, जहांगीर के समय में तंबाकू की खेती की शुरुआत पुर्तगीजों के द्वारा कराया गया था। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस मानसूनी हवाओं से भारत में सर्वाधिक वर्षा होती है? सर्वाधिक पूछ रहा है, ध्यान रखना सर्वाधिक। Which of the following monsoon winds causes the highest rainfall in India? Highest rainfall कह रहा है, बताएं। कमर्शियल विंड्स, व्यापारिक पवनें, साथ साथ में पछुआ हवा यानी वेस्टर्न, यहां पे गाइस पछुआ हवा को बोलेंगे वेस्टर्न, वेस्टर्न विंड्स, ये सही रहेगा। And south west monsoon and north east monsoon. बताएं क्या उत्तर होगा गाइस फटाफट। भारत में सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा वर्षा किस मानसूनी हवाओं से होता है? बताएं। बिल्कुल guys, C is the right answer, south west monsoon is the right answer, बिल्कुल सही। अगर साउथ वेस्ट मानसून की बात करें तो भारत में साउथ वेस्ट मानसून से 80 से 85% वर्षा इसी साउथ वेस्ट मानसून से होती है, जून से सितंबर के बीच। जून से सितंबर के बीच में गाइस वर्षा सबसे ज्यादा इसी दक्षिणी पश्चिमी मानसून से होती है और इसकी पहली बौछार फर्स्ट जून को, फर्स्ट जून को केरल में देखा जाता है। नोट कर लीजिए guys, it's a very very most important for the examination point of view. और नॉर्थ ईस्ट मानसून से गाइस सबसे ज्यादा वर्षा तमिलनाडु में होती है। नोट कर लीजिए, तमिलनाडु में सबसे ज्यादा वर्षा होती है किससे? नॉर्थ ईस्ट मानसून से। अगला क्वेश्चन, वर्तमान संविधान में गणना की दृष्टि से कितने अनुच्छेद अनुसूचियां हैं? ध्यान से बताना। How many paragraphs and schedules are there in the current constitution in the terms of calculation? भाई पैराग्राफ नहीं है यहाँ पे, आर्टिकल्स है, आर्टिकल है गाइस, ध्यान रखना आर्टिकल है, यानी how many articles and schedules are there in the current constitution in terms of calculation. वर्तमान में संविधान में गणना की दृष्टि से कितने अनुच्छेद और कितनी अनुसूचियां हैं? 465 आर्टिकल और 12 शेड्यूल, 395 आर्टिकल और 12 शेड्यूल, 396 और 12 शेड्यूल और 465 और 8 शेड्यूल। जवाब देंगे इसका उत्तर होगा आपका। प्रयास करें, कोशिश करें, अटेम्प्ट लें, क्या आंसर होगा आपका बताएं गाइस। वर्तमान संविधान में गणना की दृष्टि से कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं बताएं, प्रयास करें गाइस, फटाफट फटाफट जवाब दीजिए दोस्तों। बिल्कुल guys, A is the right answer, A is the right answer. 465 article और 12 शेड्यूल्स हैं। याद रहे लक्ष्मीकांत में अपडेटेड डेटा, लक्ष्मीकांत की बुक में, इस बुक में गाइस राइट नाउ 465 आर्टिकल और 12 शेड्यूल दिया गया है। नोट कर लीजिए गाइस, बिल्कुल अपडेटेड डेटा दे रहा हूं, बिल्कुल करंट का डेटा दे रहा हूं, याद रखना 465 आर्टिकल और 12 schedule is the right answer. I hope you understand guys. चलिए आगे बढ़ते हैं।
पैटागोनिया का मरुस्थल किस देश में स्थित है? In which country is the desert of Patagonia located? Chile, Argentina और चाइना और ऑस्ट्रेलिया। बताएंगे इसका उत्तर होगा आपका। साथ साथ में ये भी जवाब दें, सैंडी डेजर्ट, सैंडी डेजर्ट किस देश में है? साथ साथ में ये भी जवाब दें, ये भी जवाब दें गाइस, कालाहारी, कालाहारी डेजर्ट किस देश में स्थित है? साथ साथ में ये भी जवाब दें, ये भी जवाब साथ में दें, आटाकामा, आटाकामा डेजर्ट किस देश में है? ये भी जवाब जरूर दें। क्या उत्तर होगा आपका? फटाफट गाइस, पैटागोनिया डेजर्ट, बिल्कुल guys B is the right answer, Argentina is the right answer, बिल्कुल सही। और सैंडी डेजर्ट आपका ऑस्ट्रेलिया में है, नोट कर लीजिए गाइस, ऑस्ट्रेलिया में सैंडी डेजर्ट है। कालाहारी की बात करें तो भाई कालाहारी बोत्सवाना, नोट कर लीजिए गाइस, बोत्सवाना, बोत्सवाना के साथ साथ साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका के साथ guys Namibia, Namibia, clear, Namibia, इन तीन देशों में कालाहारी डेजर्ट का विस्तार है, क्लियर। और आटाकामा की बात करें तो आटाकामा डेजर्ट चिली में है, नोट कर लीजिए guys, it's a very very most important. अगला, रडार का आविष्कार किसने किया था? Who invented the radar? बताएंगे इसका उत्तर होगा आपका Robert Watson Watt, James Watt, Jeff Watt and Nelson Watt. जवाब दें क्या उत्तर होगा गाइस आपके अकॉर्डिंग। रडार पता है ना, सुरक्षा के दृष्टिकोण से, सुरक्षा के दृष्टिकोण से यह सबसे इंपॉर्टेंट उपकरण माना जाता है। बताएं रडार का आविष्कार किसने किया था? Robert Watson Watt, James Watt, Jeff Watt, Nelson Watt. जवाब दें क्या उत्तर होगा गाइस आपके अकॉर्डिंग। प्रयास करें, कोशिश करें, अटेम्प्ट लें, क्या उत्तर होगा गाइस? बिल्कुल गाइस बाईसवें का इज द राइट आंसर, बिल्कुल सही। Robert Watson Watt is the right answer, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, A is the right answer. क्या बात है, क्या खा कर आए हो भाई आज, ऐसा क्या खा लिया आप लोगों ने, बहुत ही सटीक जवाब आ रहा है। प्यारे दोस्तों, अगर आपको cgl का टेस्ट पैक चाहिए या chsl का टेस्ट पैक चाहिए गाइस, तो मात्र चार सौ अड़तालीस रुपए में मिल रहा है और इसके डिस्काउंट कोड लगेगा, डिस्काउंट कोड याद रखना Y two four two, Y two four two code लगा करके आप ये पूरा का पूरा टेस्ट पैक परचेस कर सकते हैं। चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। सिरका का रासायनिक नाम क्या है बताएं। What is the chemical name of vinegar, बताएंगे इसका उत्तर है। सिरका का रासायनिक नाम पूछा है भाई, सब लोग जवाब दीजिए फटाफट। सिरका का रासायनिक नाम क्या है बताएं। साइट्रिक एसिड, एसिटिक एसिड, पाइरुविक अम्ल एंड मॉलिक एसिड। जवाब सटीक आना चाहिए सबका, प्रयास सबको लोग कीजिएगा इस भाई, सब लोग अटेम्प्ट लीजिए दोस्तों। और प्यारे दोस्तों मैं आपसे फिर से रिपीट कर रहा हूं, जिस बच्चे ने अब तक लाइक नहीं किया है तो भाई आप सभी से रिक्वेस्ट है, सभी से रिक्वेस्ट है, अंगूठा टेक दो। और अगर आपने शेयर नहीं किया मेरे दोस्त तो शेयर जरूर कर दीजिए, लाइक एंड शेयर जरूर करिए गाइस, लाइक एंड शेयर जरूर करना मेरे दोस्तों, जरूर करना। बिल्कुल guys, B is the right answer, acetic acid is the right answer, बिल्कुल सही, नोट कर लीजिए गाइस, सिरका का रासायनिक नाम एसिटिक एसिड है।
Which of the following Santhal tribes belongs to the which state? निम्नलिखित में से संथाल जनजाति किस राज्य से संबंधित है? बताएं भाई, जवाब क्या उत्तर होगा? जवाब क्या होगा? फटाफट जवाब दीजिए गाइस, फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर होगा आपके अकॉर्डिंग? अटेम्प्ट लोगे तो बनेगा, कंफर्म बनेगा। मैं कह रहा हूं कि प्रयास करोगे तो बहुत बनेगा, कोशिश करोगे तो जरूर बनेगा। बताओ क्या उत्तर होगा गाइस? सब लोग प्रयास करिए मेरे दोस्तों, भाई सब लोग प्रयास करिए। बिल्कुल guys is right answer, Jharkhand is the right answer, बिल्कुल सही, Jharkhand is the right answer. Santhal जनजाति झारखंड राज्य में पाई जाती है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन, बेसाल्टिक लावा में पाया जाता है, यानी बेसाल्टिक लावा पाया जाता है, सीधे सीधे क्वेश्चन कह रहा है। Basaltic lava is found in the Deccan trap, Himalayas, Indo Gangetic plain, north eastern hills. बताएगा इसका उत्तर होगा। भाई कह रहा है कि बेसाल्टिक लावा कहां पे पाया जाता है, बताएं। साथ साथ में ये भी जवाब दें, ये भी जवाब दें कि इसमें फोल्ड माउंटेन का एग्जाम्पल कौन सा है, फोल्ड माउंटेन का एग्जाम्पल बताएं। साथ साथ में ये भी जवाब दें कि गारो खासी जयंतिया, गारो खासी, गारो खासी जयंतिया किस राज्य में है, राज्य बताएं। गारो खासी जयंतिया किस राज्य में है, ये भी जवाब जरूर दें। क्लियर, फटाफट गाइस जवाब दीजिए। साथ साथ में ये भी जवाब दें, यंग माउंटेन का, यंग माउंटेन का एग्जाम्पल कौन सा है, ये भी जवाब दें। साथ साथ में ये भी जवाब दें, हिमालय में सबसे ज्यादा कौन सी चट्टानें पाई जाती हैं, चट्टान बताएं। हिमालय में सबसे ज्यादा कौन सी चट्टान बताएं। बिल्कुल ए is the right answer, बिल्कुल सही, A is the right answer, बिल्कुल सही। फोल्ड माउंटेन हिमालय है, हिमालय फोल्ड माउंटेन का एग्जाम्पल है, ये तो पूरा क्लियर हो गया। और हिमालय में सबसे ज्यादा अवसादी चट्टानें पाई जाती हैं, कौन सी चट्टानें? अवसादी, then you can say that sedimentary rock. और यंग माउंटेन कौन सा है? तो भाई हिमालय है, नोट कर लीजिए, हिमालयन यंग माउंटेन का एग्जाम्पल है। और गारो खासी जयंतिया मेघालय राज्य में स्थित है। गारो खासी जयंतिया कहां पे गाइस? मेघालय राज्य में स्थित है। I hope clear हो गया। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसको कोशिका का पावर प्लांट भी कहा जाता है? कोशिका का पावर प्लांट पूछ रहा है। Which one of the following is called the power plant of the cell? भाई ऊर्जा का घर पूछा है, फटाफट गाइस ऊर्जा का घर पूछ रहा है, ऊर्जा का घर बता दो फटाफट गाइस जवाब दे दो। यंग भी है ना सर? हाँ भाई, raw agent Himalaya young mountain का एग्जाम्पल है भाई, बिल्कुल भाई यंग माउंटेन का एग्जाम्पल है। रेखा कुमारी बिल्कुल हिमालय यंग माउंटेन का एग्जाम्पल है, बिल्कुल सही, बिल्कुल बेटा यंग माउंटेन का एग्जाम्पल है। अब बताएं पावर प्लांट किसे कहा जाता है? बिल्कुल guys mitochondria is the right answer, बिल्कुल सही guys, mitochondria is the right answer. और राइबोसोम क्या करता है? तो प्रोटीन का संश्लेषण, ये प्रोटीन का संश्लेषण करता है कौन? राइबोसोम्स। और लाइसोसोम्स को आत्महत्या की थैली कहते हैं, आत्महत्या की थैली कहा जाता है किसको? लाइसोसोम्स को। याद कर लीजिए अच्छी तरह से। अगला क्वेश्चन, उष्णकटिबंधीय घास का मैदान कहा जाता है? उष्णकटिबंधीय घास का मैदान कहा जाता है, यानी इसमें से कौन उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है? The tropical grassland is called, the tropical grassland is called pampas, llanos and savanna and veld. बताएंगे इसका उत्तर होगा। प्रयास करिएगा इस भाई, कोशिश करिए, सब लोग प्रयास करोगे तो जरूर बनेगा, बिल्कुल बनेगा मेरे दोस्त। प्रयास तो करो, कोशिश तो करो, अटेम्प्ट तो लो, बिल्कुल बनेगा मेरे दोस्तों। फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर होगा? उष्णकटिबंधीय घास का मैदान कहा पे कहा जाता है? पंपास, लानस, सवाना और वेल्ट। बताएं। ठीक है, बिल्कुल सही, नहीं बिल्कुल सही, C is right answer, savanna is right answer, बिल्कुल सही, savanna, savanna, savanna is right answer, बिल्कुल सही guys, C is right answer. Savanna घास के मैदान को एज ए बिल्कुल गाइस उष्णकटिबंधीय घास के मैदान कहा जाता है। और इस सवाना की बात करें तो इस सवाना अफ्रीका में पाए जाते हैं। कहाँ पे गाइस? अफ्रीका में पाए जाते हैं। और साथ साथ में वेल्ट की बात करें साउथ अफ्रीका में पाया जाता है, साउथ अफ्रीका नोट कर लीजिए, साउथ अफ्रीका में पाया जाता है। पंपास की बात करें तो ये अर्जेंटीना में पाया जाता है, नोट कर लीजिए अर्जेंटीना। और लानोस की बात करें तो लानोस गाइस ये ब्राजील, लानोस जो है वेनेजुएला गाइस, वेनेजुएला में एज ए आपका लानोस ग्रासलैंड पाए जाते हैं, बिल्कुल सही। बताएंगे इसका उत्तर होगा। An stomach clock is based on transition in, English में ध्यान से पढ़ेंगे तो बनेगा। पेट की घड़ी किसमें संक्रमण के आधार पर होती है? भाई क्वेश्चन कह रहा है कि पेट की घड़ी किसमें संक्रमण के आधार पर होती है, यानी पेट की घड़ी। An stomach clock is based on transition in, भाई जवाब दीजिए, सोडियम और सीजियम, मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम। आप इंग्लिश पे फोकस करें तो इंग्लिश पे अर्थ फटाफट निकलेगा। बनाए guys, an stomach clock is based on transition in sodium, caesium, magnesium और साथ साथ में एल्यूमिनियम। बताएं क्या उत्तर होगा आपका? अभिनव दुबे का बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही, अभिनव दुबे का जवाब बिल्कुल सही आ गया। Caesium is the right answer, बिल्कुल सही मेरा बेटा, बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल अभिनव जी सही जवाब दिया, बिल्कुल सही जवाब दिया, बिल्कुल परफेक्ट और सही जवाब दिया है, बिल्कुल सही। Plasma membrane in eukaryotic cell is made up of, plasma membrane in eukaryotic cell is made up of, eukaryotic cell में प्लाज्मा झिल्ली किससे बनी होती है? भाई बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जवाब दें क्या उत्तर होगा आपका? यूकैरियोटिक सेल में प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी होती है? बनाएं।
Phospholipid, lipoprotein and phospholipoprotein and phosphoprotein. जवाब दें, क्या उत्तर होगा आपका उनतीसवें का? भाई प्रयास करेगा, इसका उत्तर होगा आपका बिल्कुल guys A is the right answer, बिल्कुल सही, A is the right answer guys, phospholipid is the right answer, phospholipid is the right answer. Eukaryotic cell में जो प्लाज्मा झिल्ली होती है बेसिकली फास्फोलिपिड से बना होता है। नोट कर लीजिए, it's a very very most important. प्यारे दोस्तों, प्यारे दोस्तों, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, आप में से कोई भी ऐसा बच्चा, कोई भी ऐसा बच्चा जिसने अब तक लाइक नहीं किया हो मेरे दोस्त, तो लाइक कर देना, लाइक कर देना। और प्यारे दोस्त अगर आप में से किसी ने शेयर नहीं किया है भाई तो शेयर जरूर कर देना, like and share, like and share जरूर करना, लाइक एंड शेयर जरूर करना। अगला क्वेश्चन, ऊपरी केंद्र शब्द किसके साथ जुड़ा हुआ है? देखिए कह रहा है ऊपरी केंद्र शब्द किसके साथ जुड़ा हुआ है, बताएं। The term epicentre is associated with, भाई एपीसेंटर कह रहा है या एपीसेंटर कह रहा है, बताएं क्या उत्तर होगा? भूकंप, ज्वालामुखी, चक्रवात और भूस्खलन। क्या उत्तर होगा गाइस? बिल्कुल guys A is the right answer, earthquake is the right answer. देखिए ध्यान से, जहां से अर्थक्वेक वेव्स ओरिजिन होती है तो उसे फोकस पॉइंट कहते हैं। क्या कहते हैं गाइस? फोकस पॉइंट, ठीक है। और जहां पे अर्थक्वेक वेव्स जाकर सबसे पहले हिट करती है, जहां पे हिट करती है उसी को एपीसेंटर कहते हैं। बताया था आपको कई बार, कई बार बताया हुआ है। जहां पे अर्थक्वेक वेव्स हिट करती हैं उसे एपीसेंटर, और जहां से अर्थक्वेक वेव्स ओरिजिन होती है उसे फोकस पॉइंट कहा जाता है। क्लियर? भूकंप का मापन की बात करें तो इसका मापन, इसका मापन सिस्मोग्राफ से करते हैं। किससे करते हैं गाइस? सिस्मोग्राफ से करते हैं। और जिस स्केल पे मापते हैं उसे रिएक्टर स्केल कहा जाता है। कौन सा स्केल? रिएक्टर स्केल पे मापा जाता है। और रिएक्टर स्केल 0 से 9 तक एक मैथमेटिकल काउंटिंग है जिस पर हम इसका मेजरमेंट करते हैं। और रेडॉन गैस इस बात को बताता है कि भाई अगर किसी क्षेत्र में रेडॉन गैस निकल रहा हो तो इस बात का प्रतीक होता है कि उस एरिया में भूकंप आ सकता है। अगला question, the Pacific ring of fire is associated with, Pacific ring of fire किससे संबंधित है? जवाब देगा इसका उत्तर होगा आपका, कह रहा पैसिफिक रिंग ऑफ फायर किससे संबंधित है, बताएं गाइस क्या उत्तर होगा? Oil well fire, thermal power station, volcanoes and earthquakes and forest fire. तेल अच्छी तरह से आग, थर्मल पावर स्टेशन, ज्वालामुखी और भूकंप, जंगल की आग। बताएं क्या उत्तर होगा गाइस? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Pacific ring of fire, Pacific ring of fire किससे संबंधित है? Oil well fire, thermal power station, volcanoes and earthquake, forest and fire. जवाब दें। बिल्कुल guys, C is the right answer, volcanoes and भूकंप इज द राइट आंसर। और पैसिफिक रिंग ऑफ फायर की बात करें तो जाहिर सी बात है, पता नाम से पता चल रहा है, प्रशांत महासागर, प्रशांत महासागर में रिंग ऑफ फायर लोकेटेड है और विश्व के सबसे ज्यादा भूकंप इसी रिंग ऑफ फायर क्षेत्र में आते हैं। अगला क्वेश्चन, एक मुहाने से निम्न में से कौन सी नदी है? यानी सीधे सीधे कह रहा है भाई which one of the following river form an estuary. Estuary पूछ रहा है, क्लियर? यानी एस्चुरी का निर्माण कौन सी नदी करती है? भाई गाइस एस्चुरी कह रहा है, एस्चुरी का निर्माण निर, का निर्माण पूछ रहा है कि एस्चुरी का निर्माण कौन सी नदी करती है, कौन सी नदी करती है बताएं। एस्चुरी या मुहाने का निर्माण कौन सी नदी करती है ये पूछ रहा है। गंगा, ताप्ती, गोदावरी और महानदी। बताएंगे इसका उत्तर होगा, प्रयास करेंगे इसका उत्तर होगा आपका। एस्चुरी का निर्माण कौन करती है? प्रयास करेंगे गाइस, बिल्कुल गाइस बिल्कुल सही, एस्चुरी का निर्माण ताप्ती नदी करती है, बिल्कुल सही, ताप्ती नदी। जब कोई नदी बहती है और बहते बहते जाकर समुद्र में डायरेक्ट मिल जाए, समुद्र में जाकर डायरेक्ट मिल जाए तो इसी को कहा जाता है क्या? एस्चुरी। नोट कर लीजिएगा इस एस्चुरी, क्लियर। और ये गंगा नदी, गोदावरी और महानदी, ये तीनों की तीनों नदियां डेल्टा का फॉर्मेशन करती हैं। किसका फॉर्मेशन करती है गाइस? डेल्टा। ये तीन नदियां डेल्टा बनाती हैं। ताप्ती नदी के साथ एक और जोड़ लीजिए क्या? नर्मदा। याद रहे ताप्ती के साथ नर्मदा नदी भी एस्चुरी का फॉर्मेशन कर सकती है। चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। ज्वालामुखी गतिविधियों द्वारा किस प्रकार का टेक बनता है बताएं। Which type of take is formed by volcanic activities? Caldera lake, karst lake, lagoon lake, fresh water lake. जवाब दें क्या उत्तर होगा गाइस? जबरदस्त क्वेश्चन है आज, आज जबरदस्त क्वेश्चन है और बिल्कुल नए नए क्वेश्चन है, एक भी रिपीट नहीं किया, सारे नए क्वेश्चन है। जवाब दो क्या उत्तर होगा आपका। प्यारे दोस्तों, अगर क्वेश्चन का लेवल अगर आज धांसू लग रहा है आपको, धांसू, अगर पूरी तरह से धांसू लग रहा है तो लाइक जरूर करना, लाइक जरूर करना मेरे दोस्त। और अगर आपने अब तक शेयर नहीं किया मेरे दोस्त तो शेयर जरूर करना, यानी लाइक एंड शेयर जरूर करना है भाई। मेरे ही ग्रुप में शेयर करिए टेलीग्राम पर या दूसरे ग्रुप में शेयर करिए, लेकिन शेयर जरूर करिए प्यारे दोस्तों। चलेगा गाइस, बिल्कुल सही, A is the right answer, caldera lake is the right answer, बिल्कुल सही, A is the right answer, बिल्कुल guys, caldera lake is the right answer, बिल्कुल सही। आप देखते हो ये रहा कॉल्डेरा लेक, इसे कहते हैं जहां पे वॉल्केनिक होता है जो कीप की आकृति का बन जाता है, इसी को कॉल्डेरा लेक कहा जाता है, जो वॉल्केनिक इरप्शन के कारण यहां पर बनता है गाइस, ठीक है, यानी कि caldera lake is the right answer. Note कर लीजिए गाइस। अगला क्वेश्चन, कठोरता का मापांक है, कठोरता का मापांक है। The modulus of rigidity is a ration of. जवाब देगा इसका उत्तर होगा आपका, प्रयास करेगा इसका उत्तर होगा फटाफट। अनुदैर्ध्य तनाव के लिए अनुदैर्ध्य तनाव, वॉल्यूम स्ट्रेस से वॉल्यूम स्ट्रेन तक, तनाव को दूर करने के लिए तनाव को दूर करना, तन्यता तनाव तन्यता तनाव, यानी कह रहा है longitudinal stress to longitudinal strain, volume stress to volume strain, shearing stress to shearing strain and tensile strain stress to tensile strain. बताएँ क्या उत्तर होगा गाइस? भाई ये भी ssc का क्वेश्चन है, सारे के सारे क्वेश्चन ssc के हैं, टोटल के टोटल क्वेश्चन ssc के हैं। बताएँ फटाफट गाइस क्या उत्तर होगा चौंतीसवें का? बिल्कुल guys B is the right answer, B is the right answer guys. Volume stress से वॉल्यूम स्ट्रेन तक, नोट कर लीजिए guys, B is the right answer, याद रखना, B is the right answer, बिल्कुल अच्छी तरह से याद रखना, B is the right answer. अगला क्वेश्चन, सोडा वाटर क्या है? What is the soda water? बताएं, a solution, a colloid, a reflection और नन। क्या उत्तर होगा गाइस? सोडा वाटर क्या है पता है गाइस? जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर होगा आपका? What is the soda water? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, प्रयास करेंगे इसका उत्तर होगा आपका, प्रयास करिए फटाफट। सोडा वाटर क्या है, तेजी से जवाब दें। बिल्कुल guys B is the right answer, a colloid is the right answer, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही guys, colloid is the right answer, note कर लीजिए, it's a very very most important. अगला, lake formed in a cut off river meander is called. कह रहा है एक कट ऑफ नदी में बनी झील मेंडियर कहलाती है। बनाए, पलाय झील, मौसम संबंधी झील, ऑक्स धनुष झील एंड क्रेटर झील। क्या उत्तर होगा गाइस फटाफट? अगर मान लीजिए नदी बह रही है, क्लियर, और नदी बह करके ये टूट जाए और यहां से नदी बहने लग जाए, तो ये जो लेक बनेगा इस लेक को क्या कहेंगे? इस लेक को कह रहा है बनाए, बिल्कुल guys C is the right answer, oxbow lake is the right answer, बिल्कुल सही guys, oxbow lake is the right answer, बिल्कुल सही गाइस। आगे बढ़ते हैं, ज्वालामुखी का कप के आकार का मुंह है। The cup shaped mouth of the volcano is focus, epicentre, crater, cinder cone. बताएंगे इसका उत्तर होगा आपका फटाफट गाइस। देखिए आराम से जवाब देंगे तो बनेगा, आराम से जवाब देंगे तो बनेगा। बताएंगे इसका उत्तर होगा the cup shaped mouth of the volcano is focus, epicentre, crater, cinder cone. जवाब दें सैंतीस का क्या उत्तर होगा फटाफट। कमलेश जी एमटीएस का पेपर जल्द से जल्द होगा, घबराना नहीं, जल्द से जल्द होगा कमलेश भाई। बिल्कुल guys C C is the right answer, crater is the right answer, crater is the right answer, जिसे गड्ढा कहते हो, ठीक है, crater is the right answer. चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। पृथ्वी के कोर के रूप में जाना जाता है, यानी पृथ्वी का जो कोर होता है उसे किस रूप में जाना जाता है? कोर पूछ रहा है। The core of the earth is also known as, बताएगा इसका उत्तर होगा the core of the earth is also known as, बताएं, लिथोस्फीयर, मेसोस्फीयर, barysphere and centrosphere. क्या उत्तर होगा गाइस? भाई आज का क्वेश्चन जबरदस्त है, आज आपको नींद नहीं आएगी रात में, आज कंफर्म है नींद नहीं आएगी। इतने धांसू धांसू क्वेश्चन रखा है कि आप समझ नहीं सकते। फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों। अरे भाई आदित्य, पता इसलिए कि बेरोजगारी इतनी तेजी से बढ़ रही है, सरकार पर दबाव है कि एग्जाम कंडक्ट कराया जाए। चले गाइस, बिल्कुल guys barysphere is the right answer, बिल्कुल सही, barysphere is the right answer, बिल्कुल सही, barysphere is the right answer, बिल्कुल सही गाइस। फटाफट guys, barysphere is the right answer. पृथ्वी के कोर को किस रूप में जाना जाता है? तो barysphere is the right answer, याद रखना। अगला क्वेश्चन, आंसू गैस का एक घटक है, आंसू किस गैस का घटक है बताएं? आंसू किस गैस का घटक है? One of the constituents of the tear gas. आपने टीयर गैस नाम सुना होगा, कई बार आपने सुना होगा, टीयर गैस के बारे में सुना होगा। बताएं, ethane, ethanol, air and chloropicrin. बताएं क्या उत्तर होगा गाइस? फटाफट जवाब दे दो उनतालीस का, तेजी से जवाब दो। बिल्कुल guys, D is the right answer, chloropicrin is the right answer, बिल्कुल सही, D is the right answer. चलिए गाइस, आपको सर को बोलो था नए क्वेश्चन के लिए कॉल पे। अच्छा, रॉ एजेंट कह रहे हैं कि भाई सर को बोला था नए क्वेश्चन के लिए। अच्छा, आंसू गैस का एक घटक है, chloropicrin is the right answer, note कर लीजिए guys, it's a very very most important. अगला question, the Zojila pass connects, the Zojila pass कह रहा है जोजिला पास किसको जोड़ता है बताएं? जोजिला पास किन दो शहरों को जोड़ता है? प्रयास करें गाइस, कोशिश करें गाइस, अटेम्प्ट लीजिए दोस्तों, क्या उत्तर होगा आपका फटाफट। प्यारे दोस्तों, अगर आपने ssc का टेस्ट पैक लेना है, ssc का टेस्ट पैक, ये टेस्ट पैक परचेज करना है तो चार सौ अड़तालीस रुपए में मिल रहा है, जाकर पंद्रह सौ टेस्ट पैक है, पंद्रह सौ टेस्ट पेपर है दोस्तों, जाकर परचेज करें मात्र चार सौ अड़तालीस रुपए में। और इसके लिए कोड लगेगा वाई टू फोर टू, याद रखना वाई टू फोर टू कोड लगा देना और लगा करके गाइस ये टेस्ट पैक परचेज करें। बिल्कुल guys, A is the right answer, बिल्कुल सही, A is the right answer. चलिए गाइस अगला क्वेश्चन, सैडल पीक अंडमान निकोबार द्वीप की सबसे ऊंची चोटी स्थित है। यानी क्वेश्चन कह रहा है जो सैडल पीक है, सैडल पीक कहां पर? अंडमान निकोबार में, वो किस आइलैंड पे है बताओ? महान निकोबार, मध्य अंडमान, लिटिल अंडमान, उत्तर अंडमान, बताओ। Saddle Peak the highest peak of Andaman Nicobar Island and located in Great Nicobar, Middle Andaman, Little Andaman, North Andaman. क्या उत्तर होगा गाइस? प्रयास करो, क्या उत्तर होगा इकतालीस का? बिल्कुल guys, D is the right answer, North Andaman is the right answer, बिल्कुल सही, उत्तर Andaman is the right answer, इकतालीस का D is the right answer. Clear? सात सौ इकतीस मीटर इसकी ऊंचाई है, नोट कर लीजिए। क्लियर? अंडमान निकोबार में कल भी बताया था, कल भी बताया था, पांच सौ बहत्तर द्वीप हैं। कितने द्वीप है गाइस कुल अंडमान में, अंडमान निकोबार में?
पांच सौ बहत्तर आइलैंड है, जिसमें अंडमान में 325 और निकोबार में 247 कल बताया था। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, जितने बच्चे यहां पे क्लास ले रहे हैं सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे भाई, प्यारे दोस्त, अगर आपने लाइक नहीं किया मेरे दोस्त तो लाइक कर दो यार, लाइक कर दो मेरे भाई। और अगर शेयर नहीं किया मेरे दोस्त तो शेयर कर दो मेरे भाई, like and share, like and share कर दो। 26 जनवरी को संविधान के उद्घाटन की तारीख के रूप में चुना गया था क्योंकि यह एक शुभ दिन माना जाता था। उस दिन 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी। कांग्रेस ने इसे 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। इनमें से कोई नहीं। बताओ क्या उत्तर होगा आपका। 26 जनवरी को संविधान के उद्घाटन की तारीख के रूप में चुना गया था, क्यों चुना गया था बताएं। बिल्कुल guys, C is right answer, बिल्कुल सही, यानी द कांग्रेस, यानी 26 जनवरी 1930 को, 26 जनवरी 1930 को पहला इंडिपेंडेंस डे, पहला स्वतंत्रता दिवस सेलिब्रेट किया गया था। इस कारण से गाइस इसे 26 जनवरी को ही हम एज ए इंडिपेंडेंस डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस श्रेणी के बिल केवल लोकसभा में, केवल लोकसभा में ही शुरू किए जा सकते हैं? साधारण विधेयक, private members bill, money bill, संविधान संशोधन विधेयक। बताएगा इसका उत्तर होगा आपका फटाफट गाइस। यानी किस तरह का बिल केवल लोकसभा, लोकसभा में लाया जा सकता है या लोकसभा में शुरू किया जा सकता है, बताएं क्या उत्तर होगा गाइस। बिल्कुल C is right answer, money bill. Money bill 110 में है, आर्टिकल 110 में मनी बिल है, 107 से 108 में आपका, आपका ऑर्डिनरी बिल है और ये 368 में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल है। I hope clear हो गया होगा दोस्तों। मनी बिल की बात करें तो मनी बिल, मनी बिल सिर्फ लोकसभा में लाया जा सकता है। लोकसभा सिंपल मेजॉरिटी से प्रपोजल पास करे, लोकसभा सिंपल मेजॉरिटी से प्रपोजल पास करे तो फिर बिल राज्यसभा में जाएगा। राज्यसभा भी अगर सिंपल मेजॉरिटी से प्रस्ताव पारित कर दे, क्लियर, तो बिल को पास माना जाएगा। अगर राज्यसभा 14 दिन तक अगर अपनी सहमति नहीं देता तो भी बिल को पास मान लिया जाएगा। The right to public office is a, the right to public office is a, सार्वजनिक कार्यालय का अधिकार एक है, सार्वजनिक कार्यालय का अधिकार एक है। नागरिक अधिकार, आर्थिक अधिकार, नैतिक अधिकार, राजनीतिक अधिकार, बताएं क्या उत्तर होगा आपका। आ, सर मुझे बताइएगा कि क्लास टाइम क्या है डेली लाइफ क्लास की। संगीता सैनी डेली क्लास होती है, संगीता सैनी शाम को 4 बजे 4 पीएम पे क्लास होती है डेली। आज नहीं हो पाई थी भाई, नेट नहीं चल रहा था आज, आज नेट नहीं चल रहा था इसलिए 4 बजे नहीं हो पाया था। और डेली 10 बजे क्लास होती है 10 पीएम पर, याद रखना। शाम को 4 बजे और रात को 10 बजे डेली क्लास होती है। बिल्कुल guys, D is the right answer, political rights is the right answer, यानी कि राजनैतिक अधिकार is the right answer guys. The right to public office एक प्रकार का पॉलिटिकल राइट है। चलिए गाइस अगला क्वेश्चन, ए विटामिन, देखिए guys, a vitamin requires cobalt for its activity, the vitamin is, भाई cgl 2010 का क्वेश्चन है, cgl 2010 का है। एक विटामिन को अपनी गतिविधि के लिए कोबाल्ट, कोबाल्ट कह रहा है की आवश्यकता होती है, कोबाल्ट की आवश्यकता होती है विटामिन बी ट्वेल्व से, विटामिन डी से, विटामिन बी सेकंड से, विटामिन ए से। बताओ क्या उत्तर होगा फटाफट गाइस जवाब दिए दोस्तों। क्या सर धीरे धीरे बोलो, स्पीड कम रखो। अच्छा ठीक है, रूप सिंह गुज्जर बहुत धीरे धीरे बोलता हूं, चल भाई बहुत धीरे धीरे। एक विटामिन को अपनी गतिविधि के लिए कोबाल्ट की आवश्यकता होती है, बताएं। ये क्वेश्चन आपका पूछा था SSC cgl 2010 में पूछा था, बता दीजिए क्या उत्तर होगा आपका, प्रयास करिए अब क्या उत्तर होगा। चलिए गाइस बिल्कुल सही, A is the right answer, vitamin B twelve is the right answer, बिल्कुल सही, B twelve is the right answer. यानी हमें कोबाल्ट की प्राप्ति, कोबाल्ट की प्राप्ति विटामिन बी ट्वेल्व से प्राप्त होती है। I hope you understand guys, अब क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन, सरकार की ओर से दोहरी नागरिकता एक महत्वपूर्ण विशेषता है, बताएं। Dual citizen is an important feature in which form of government. Question कह रहा है कि भाई दोहरी नागरिकता किसकी विशेषता है, दोहरी नागरिकता किसकी विशेषता है? संसदीय, संघीय, एकात्मक, अधिनायक। बता दो क्या उत्तर होगा आपका। Parliamentary, federal, unitary and authoritarian. बताएंगे इसका उत्तर होगा आपका फटाफट गाइस, संसदीय, संघीय, एकात्मक, अधिनायक, बताएं फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों क्या उत्तर होगा फटाफट गाइस। बिल्कुल सही, बी is the right answer. और ये दोहरी नागरिकता है कहां पर? तो यूएसए इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है, यूएसए इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल यूएसए है। प्यारे दोस्तों मैं आपसे फिर से रिपीट करना चाहूंगा, एक बार फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूं आप सभी लोगों से, प्यारे दोस्तों अगर आप में से किसी बच्चे ने अब तक लाइक नहीं किया है भाई तो लाइक कर दो मेरे दोस्त, लाइक कर दो। अगर आप में से कोई भी ऐसा स्टूडेंट, ऐसा स्टूडेंट है जिसने शेयर नहीं किया है मेरे दोस्त, तो शेयर कर देना मेरे दोस्त, शेयर कर देना। अगर आप न्यू स्टूडेंट हैं, नए स्टूडेंट हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मेरे दोस्त, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में शामिल निर्देशक सिद्धांत हैं।
क्लियर? या भारतीय संविधान में शामिल निर्देशक सिद्धांत किस संविधान से प्रेरित हैं, किस संविधान से प्रेरित हैं, बताएं। The directive principles incorporated in the Indian Constitution have been inspired by the Constitution of Australia, Ireland, USA और कनाडा। बताएं। यह सीधे सीधे आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। अब सीधे सीधे आपसे ये क्वेश्चन पूछ रहा है भाई कि भारतीय संविधान में निर्देशक सिद्धांत कहां से लिए गए हैं, कहां से लिए गए हैं, बताएंगे इसका उत्तर होगा आपका। फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर है? फटाफट जवाब दीजिएगा, इसका उत्तर होगा। प्रयास करें गाइस। बिल्कुल guys, Ireland is the right answer, बिल्कुल Ireland is the right answer. अगर ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो भाई ऑस्ट्रेलिया से समवर्ती सूची का प्रावधान लिया गया है, समवर्ती सूची, क्लियर। साथ साथ में संयुक्त अधिवेशन लिया गया है, संयुक्त अधिवेशन कहां से? ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है गाइस। साथ साथ में व्यापार वाणिज्य कहां से लिया गया है? तो ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है, ठीक है। और अगर यूएसए की बात करें तो यूएसए से सबसे इंपॉर्टेंट आपका फंडामेंटल राइट लिया गया है, रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन लिया गया है, साथ साथ में इंपीचमेंट लिया गया है गाइस। इंपीचमेंट आपको पता होगा, इंपीचमेंट का प्रोविजन हमने यूएसए से लिया है। और कनाडा की बात करें तो भाई कनाडा से हमने राज्यपाल का प्रावधान लिया है। क्या लिया गाइस? राज्यपाल हमने कनाडा के संविधान से लिया है। चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक को पारित किया गया माना जाता है अगर राज्यसभा भी जब उच्च सदन द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की जाती। यानी कह रहा है भाई कि a money bill passed by the Lok Sabha is deemed to have been passed by the Rajya Sabha also when no action is taken by the upper house within. यानी क्वेश्चन कह रहा है सीधे सीधे कि अगर लोकसभा मनी बिल पास कर दे तो राज्यसभा उसे कितने दिन के अंदर पास कर सकती है। अगर लोकसभा मनी बिल पास कर दे तो राज्यसभा उसे अपने पास कितने दिन तक रोक सकती है, कितने दिन तक रोक सकती है बताओ। 10 दिन, 14 दिन, 20 दिन और 30 दिन। क्या उत्तर है गाइस? फटाफट जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर है? बिल्कुल guys B is the right answer, 14 days is the right answer, बिल्कुल सही, 14 डेज is the right answer, बिल्कुल। अगला क्वेश्चन, संसद दो सत्रों के बीच अधिकतम अंतराल क्या हो सकता है बताएं। What can be the maximum interval between two session of the parliament, बताएं इसका उत्तर होगा। भाई प्रयास करते चले गाइस, जल्दी जल्दी प्रयास करें गाइस। देखिए बच्चों, मैं मैक्सिमम क्वेश्चन कराने की प्रयास कर रहा हूं कि मैक्सिमम क्वेश्चन आपको करा दूं, मैक्सिमम के मैक्सिमम। मेरा टारगेट है बच्चों को मैक्सिमम प्रैक्टिस कराना, मैक्सिमम जितना हो जाए, क्लियर। इसलिए भाई घबराइए नहीं, बस करते चलिए, ठीक है। चलिए बताएं, बिल्कुल guys six month is the right answer, बिल्कुल छह महीने से अधिक नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सही गाइस, सिक्स मंथ से अधिक नहीं होना चाहिए। अगला क्वेश्चन, लकड़ी, लोहे व मोम के समान आकार के टुकड़े को समान ऊंचाई से पृथ्वी पर गिराया जाता है। एक लकड़ी का टुकड़ा है, एक लोहे का टुकड़ा है और एक मोम का टुकड़ा है भाई। एक लकड़ी है, एक लोहा है, एक मोम है और समान ऊंचाई से गिराया जाता है, तो जो टुकड़ा सबसे पहले पहुंचेगा वह है, बताएं, लकड़ी पहुंचेगा कि लोहा पहुंचेगा कि मोम पहुंचेगा या सभी एक साथ पहुंचेंगे? बता दो क्या उत्तर होगा आपका। क्वेश्चन तो समझ में आ गया होगा, क्या आंसर है गाइस पचासवें का बताएं। बिल्कुल guys D is the right answer, सभी साथ साथ पहुंचेंगे, बिल्कुल सही गाइस, सभी साथ साथ पहुंचेंगे। बिंबसार ने अपने राजवैद्य जीवक को, भाई राजवैद्य का नाम है जीवक, को किस राज्य के राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था? यानी कह रहा है कि बिंबसार जो हर्यक वंश का संस्थापक था, उसने अपने राजवैद्य जीवक को किस राज्य के राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था? कौशल, अंग, अवंती, वैशाली, बताएं क्या होता है गाइस? बिल्कुल C is the right answer guys, C is the right answer. Kaushal की बात करें तो भाई कौशल की राजधानी श्रावस्ती थी, Shravasti is the capital of Kosal, या अयोध्या भी कह सकते हैं, Ayodhya is the capital of Kosal. Anga की राजधानी चंपावती थी, चंपावती, चंपावती। और अवंती की राजधानी उज्जैन थी, आपको पता ही है, एक राजधानी उज्जैन थी और दूसरी राजधानी महिष्मती थी, आपने बाहुबली मूवी देखा होगा। और वैशाली की बात करें तो भाई वैशाली खुद राजधानी है, किसकी थी ये? वज्जी, वज्जी की राजधानी वैशाली थी। I hope you understand guys. चलिए आगे बढ़ते हैं। दुलहस्ती पावर स्टेशन, दुलहस्ती कह रहा है, दुलहस्ती पावर स्टेशन निम्नलिखित में से किस नदी पर आधारित है? बताएं। Beas, Chenab, Ravi, Sutlej. Dulhasti power station is based on which one of the following rivers? Beas, Chenab, Ravi, Sutlej. बता दो क्या आंसर होगा गाइस आपके अकॉर्डिंग। प्रयास करें गाइस, फटाफट प्रयास करें गाइस, क्या उत्तर होगा आपका? भाई प्रयास सब लोग करिए, जवाब दिएगा इसका उत्तर होगा आपका। बिल्कुल guys B is right answer, Chenab नदी is right answer, Chenab is right answer. भाई अगर ब्यास की बात करें तो इसका नाम है विपासा, प्राचीन नाम है विपासा, क्लियर। अगर हम सतलुज की बात करें तो सतलुज का नाम है शतुद्री, शतुद्री इसका नाम है। रावी की बात करें तो इसका नाम है परुष्णी, परुष्णी इसका प्राचीन नाम है, क्लियर। और इसका प्राचीन नाम की बात करें तो इसका नाम है अस्कनी, अस्कनी इसका प्राचीन नाम है किसका? चेनाब का। I hope clear हो गया हो। अगला क्वेश्चन भाई सुमेलित करना है आपको यहां पर। Radium Madame Curie, penicillin Alexander Fleming, X-ray W K Roentgen and चेचक एडवर्ड जेनर। बताएं फटाफट भाई, मैचिंग करना है, मैचिंग, मैचिंग कर दो फटाफट गाइस, मैचिंग करिए गाइस फटाफट।
फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर है? फटाफट गाइस, बिल्कुल गाइस ए is right answer, बिल्कुल सही, ए is right answer. सामने सामने मैचिंग है, सामने सामने, बिल्कुल सामने सामने मैचिंग है, सामने सामने मैचिंग लगा दो, बिल्कुल बन जाएगा, ठीक है। चलिए गाइस अगला क्वेश्चन, अजंताओं की गुफाओं में चित्र किस काल के हैं? यानी जो अजंता की गुफा जो महाराष्ट्र में है वो किस कालक्रम के हैं? What period are the painting in Ajanta's cave? बताएं क्या उत्तर होगा आपका, प्रयास करें गाइस। मौर्य वंश, गुप्त वंश, कुषाण वंश और वर्धन वंश, बताएं क्या उत्तर है गाइस। अमरजीत जवाब दें भाई, फटाफट जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर होगा आपका? प्यारे दोस्तों मैं आपसे फिर से रिपीट कर रहा हूं, जितने स्टूडेंट क्लास ले रहे हो यार, जितने स्टूडेंट क्लास ले रहे हो, बड़ी मेहरबानी होगी आप सभी लोगों की कि अगर आपने एक भी बच्चा जिसने लाइक नहीं किया है तो भाई ये अंगूठा टेकिए, ये अंगूठा टेकिए। और अगर आप में से किसी ने शेयर नहीं किया मेरे भाई तो शेयर कर दीजिए फटाफट, शेयर जरूर कर दीजिए। चलिए गाइस बिल्कुल सही, B is the right answer, गुप्त वंश इज द राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, निम्न में से गुप्तकालीन स्वर्ण मुद्रा है, स्वर्ण मुद्रा कौन सा है? गुप्तकालीन स्वर्ण मुद्रा बताएं। कौड़ी, दिनार, निष्क, पण, बताएं क्या उत्तर होगा आपका? यानी निम्नलिखित में से कौन गुप्तकालीन स्वर्ण मुद्रा है? कौड़ी, दिनार, निष्क, पण, बताओ क्या उत्तर होगा आपका? बिल्कुल guys B is the right answer, dinar is the right answer, बिल्कुल सही, dinar is the right answer. अरे देखो भाई विलेन दुबे आ गए, विलेन दुबे आ गए। आज मैं विलेन को कॉल करने वाला था, आज मैं विलेन को कॉल करने वाला था कि ये रह, रहता कहां पे है। बिल्कुल सही कह रहा हूं, आज मैं कॉल करता। अगला क्वेश्चन गाइस, ऐहोल अभिलेख में पुलकेशिन द्वितीय की विजयों का विवरण प्राप्त होता है। इस अभिलेख का रचयिता था, बताएं, हरिसेन, रविकीर्ति, वसी भट्ट एंड बाणभट्ट। बताएं क्या इसका उत्तर होगा आपका? फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर होगा? यानी ऐहोल अभिलेख में पुलकेशिन सेकंड की विजयों का विवरण मिलता है, बिल्कुल सही है। इस अभिलेख का रचयिता था, बिल्कुल गाइस इसका रचयिता था B is the right answer, Ravikirti. Ravikirti इसके रचयिता थे और इसी अभिलेख से पता चलता है कि पुलकेशिन द्वितीय ने गाइस हर्ष को, हर्षवर्धन को, हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पर पराजित किया था। नर्मदा नदी के तट पर, नदी के तट पर पराजित किया था। I hope clear हो गया। चलिए गाइस अगला क्वेश्चन, अगला, who was the governor general of India at the time of revolt of 1857? बताएं भाई, टोटल 65 क्वेश्चन है, टोटल 65 क्वेश्चन है आज, 65 क्वेश्चन खत्म होते ही सीधे हो जाएगा। टोटल 65 क्वेश्चन है, 57 पे चल रहे हैं। Who was the governor general of India at the time of revolt of 1857? 1857 के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? Lord Dalhousie, Lord William Bentinck, Lord Canning, Lord Lytton. बताओ क्या उत्तर होगा आपका, फटाफट गाइस।
सर ये सर फालतू कमेंट पढ़ते हैं आप, पता नहीं क्या कह रहा है। चलिए, अठारह सौ सत्तावन के समय भारत का गवर्नर कौन था बताएं? Lord Dalhousie, Lord William Bentinck, Lord Canning और लॉर्ड लिटन। बिल्कुल guys, C is the right answer, Lord Canning is the right answer, बिल्कुल सही। जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह दस मई, दस मई अठारह सौ सत्तावन को, अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से शुरू हुआ था और इस समय भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग थे। अगला question, in which state of India was the first GST bill passed? बताएं भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम जीएसटी बिल पास किया गया था? बताएं, तेलंगाना, सिक्किम, उत्तराखंड, केरल। क्या उत्तर होगा गाइस? प्रयास करें, क्या आंसर होगा आपका? प्यारे दोस्तों, अगर आप बैंक की तैयारी कर रहे हैं, आप में से कोई भी अच्छा बैंक की तैयारी कर रहा है तो बैंक का महापैक परचेज करें, बैंक का महापैक परचेज करें। क्लियर? बैंक का महापैक, आपको जो बैंक का महापैक मिल रहा है, ये बैंक का महापैक मात्र मात्र गाइस उनतीस सौ उन्यासी रुपए का आपको मिल रहा है और इस पे कोड अप्लाई कर देना मेरे दोस्त, Y two four two, Y two four two code लगा देना। और बैंक का महापैक अगर लेना हो तो बैंक का महापैक भी परचेज करें। बिल्कुल guys, is the right answer. Telangana is the right answer guys. National income in India is calculated by, जवाब दो, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रीय आय कह रहा है कि भाई भारत में जो राष्ट्रीय आय है उसकी गणना कौन करता है? वित्त मंत्रालय, केंद्रीय सांख्यिकी आयोग, वित्त आयोग। जवाब दो, क्या उत्तर होगा आपका? प्रयास करें गाइस। भाई आप में से सारे स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है, अगर एक एक बच्चे से रिक्वेस्ट है, अगर आप में से कोई भी ऐसा बच्चा जिसने लाइक नहीं किया हो मेरे दोस्त तो ये अंगूठा टेक देना, और अगर आप में से किसी बच्चे ने शेयर नहीं किया मेरे दोस्त तो शेयर जरूर कर देना। लाइक एंड शेयर जरूर करना मेरे दोस्तों, लाइक एंड शेयर जरूर कर देना मेरे भाई, लाइक एंड शेयर जरूर कर देना। चलेगा गाइस, बिल्कुल सही। Central statistical organisation is the right answer, बिल्कुल सही। CSO is the right answer, बिल्कुल सही गाइस। सीएसओ जो है भारत में राष्ट्रीय आय की गणना करने के लिए उत्तरदायी है, बिल्कुल सही गाइस, यानी कि B is the right answer, बिल्कुल सही गाइस। चलिए आगे बढ़ते हैं। सर्वप्रथम किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था? देखो गरीबी हटाओ का नारा कह रहा है तृतीय पंचवर्षीय योजना, दूसरी पंचवर्षीय योजना, पांचवी पंचवर्षीय योजना, छठी पंचवर्षीय योजना। बताओ क्या उत्तर होगा गाइस? फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर है? यानी सबसे पहले गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? बताएं क्या होता है गाइस? बिल्कुल guys, fifth five plan is the right answer, fifth five plan, पांचवी पंचवर्षीय योजना इज द राइट आंसर, बिल्कुल सही। अगला question guys, which of the following committees examines the report of the Comptroller and Auditor General of India? Comptroller and Auditor General of India, Comptroller and Auditor General of India guys, Comptroller, Comptroller and Auditor General of India, ये पूरा बनेगा सीएजी।
यानी कैग की रिपोर्ट की जांच कौन सी कमेटी करती है? निम्न में से कौन सी कमेटी महानियंत्रक लेखा परीक्षा की रिपोर्ट की जांच करती है? लोक लेखा समिति, सरकारी उपक्रम समिति, प्रकलन समिति और उपरोक्त में से कोई नहीं। बताएं क्या उत्तर होगा आपका फटाफट। बिल्कुल गाइस, बिल्कुल guys, PAC public account committee is the right answer. बिल्कुल सही, public account committee is the right answer. मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, फिर से रिपीट कर रहा हूं, अगर आप में से कोई भी ऐसा बच्चा जिसने अब तक अंगूठा नहीं टेका हो तो प्यारे दोस्त ये अंगूठा जरूर टेक कर देना, लाइक जरूर करना मेरे दोस्त, लाइक कर देना, और अगर आप में से किसी ने शेयर नहीं किया मेरे दोस्त तो शेयर जरूर कर देना। चलिए गाइस अगला क्वेश्चन, किस बाजार में कंपनियां अपने उत्पाद ब्रांड नाम से बेचती हैं? In which market do company sell their products under the brand name? Brand name कह रहा है, बताओ क्या उत्तर होगा गाइस? ब्रांड नेम कह रहा है, पूर्ण प्रतियोगिता, एकाधिकारी प्रतियोगिता और एकाधिकार और अल्पाधिकार। क्या उत्तर होगा? Full competition, monopoly, monopolistic competition and oligopoly. जवाब दें, किस बाजार में कंपनियां अपने उत्पाद ब्रांड नेम से बेचती हैं? बिल्कुल C is the right answer, monopolistic competition is the right answer. बिल्कुल सही, C is the right answer. बिल्कुल सही guys, C is the right answer. Clear? अगला question guys, East India Association के संस्थापक कौन थे? ईस्ट इंडिया एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? Who was the founder of the East India Association? बताएंगे इसका उत्तर होगा आपका फिरोज शाह मेहता, दादा भाई नौरोजी, अशोक मेहता, महात्मा गांधी। क्या उत्तर होगा guys? Who was the founder of East India Association? बताएं फटाफट। बिल्कुल गाइस, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन के संस्थापक की बात कर, Dada Bhai Naoroji is the right answer. आठ सौ अठारह सौ सड़सठ में लंदन में, लंदन में दादा भाई नौरोजी के द्वारा ईस्ट इंडिया एसोसिएशन का फॉर्मेशन किया गया था और इन्हें grand old man of India के नाम से भी जाना जाता है। अगला question, a concave lens always forms an image which is, 2010 में पूछा था, 2010 के cgl में। अवतल लेंस हमेशा एक छवि बनाता है जो वास्तविक और सीधा, वर्चुअल और इरेक्ट, वास्तविक और उल्टा, आभासी और उल्टा। Real and erect, virtual and erect, real and inverted, virtual and inverted. बताएं क्या उत्तर होगा गाइस फटाफट। चौसठ का जवाब दीजिएगा, इसका उत्तर होगा आपका बिल्कुल B is right answer, virtual and erect, यानी वर्चुअल और erect, B is the right answer. Note कर लीजिए, it's a very very most important. प्यारे दोस्तों, मैं आप सबसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि अगर आप में से कोई भी ऐसा बच्चा जो cgl की तैयारी कर रहा है या chsl की तैयारी कर रहा है या एमटीएस की तैयारी कर रहा है या सीपीओ की तैयारी कर रहा है या स्टेनो की तैयारी कर रहा है, तो प्यारे दोस्त 448 रुपए में ये टेस्ट पैक मिल रहा है, जाकर ले लो।
ये 448 में टेस्ट पैक मिल रहा है ओनली चार सौ अड़तालीस रुपए में। और इसके लिए कोड अप्लाई करना Y two four two, code लगेगा Y two four two code लगेगा और इस कोड के द्वारा जाकर परचेस करें। प्यारे दोस्तों, अगर आप, आप ssc की तैयारी कर रहे हैं और आपने अब तक महापैक नहीं लिया तो भाई महापैक परचेस करें। मात्र तीन हजार पैंतीस रुपए में आपको ये महापैक मिल जाएगा, क्लियर। और इसके लिए आपको कोड अप्लाई करना है मेरे दोस्त वाई टू फोर टू। एक महापैक अगर आपने लिया ना, अगर महापैक ले लिया तो आप cgl की तैयारी कर सकते हैं, chsl की तैयारी कर सकते हैं हमारे साथ, एमटीएस की तैयारी कर सकते हैं, सीपीओ की तैयारी कर सकते हैं, साथ साथ में स्टेनो की तैयारी कर सकते हैं। ये सारे एग्जाम महापैक में कवर होते हैं मेरे दोस्तों। अगर आपने नहीं लिया तो जाकर परचेस करें। और इसके लिए कोड आपको पता है, कोड तो पता ही होगा कि क्या लगाना है कोड भाई, तो कोड लगाना है Y two four two, Y two four two code लगाना और कोड लगा करके हमारे साथ जुड़िए गाइस। प्यारे दोस्तों, अगर आप एफसीआई की तैयारी कर रहे हैं, एफसीआई की तैयारी कर रहे हैं तो 22 मार्च से बैच स्टार्ट हो रहा है अड्डा पर। 22 मार्च से, 22 मार्च से ये स्टार्ट हो रहा है आपका क्या एफसीआई का बैच। मात्र पच्चीस सौ उनतीस रुपए फीस है, पच्चीस सौ उनतीस रुपए फीस है मेरे दोस्त। और इसके लिए भी कोड अप्लाई करना है Y two four two, Y two four two code लगाइए और कोड लगा करके आप यहां पर एफसीआई का बैच परचेज करें, एफसीआई का बैच परचेज करें पच्चीस सौ उनतीस रुपए में। और कोड है गाइस आपका Y two four two, Y two four two code लगाइए और तुरंत गाइस बैच ज्वाइन करें। अगर आप एफसीआई की टेस्ट सीरीज चाहते हैं, टेस्ट सीरीज, तो मात्र तीन सौ सड़सठ रुपए में आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। और इसके लिए भी कोड लगेगा guys Y two four two, Y two four two code लगाइए और कोड लगाकर आप टेस्ट सीरीज भी परचेस कर सकते हैं। तो थैंक यू, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।